आज मैं आपसे शेयर करूँगी सुबह के भाग दौड़ में बनने वाली आसान सी रेसिपी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम परवल और इन्हें हम पहले ही धो लिया था और अब हम क्या करेंगे कि इनका स्किन हटाकर दोनों किनारों से कट करके और पानी में इसी तरीके से छील छील कर हम डालते जाएँगे। यहाँ पर मैंने सभी परवल को छील कर तैयार कर लिया है, यानी कि पानी में डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे कि सभी परवल को कट करेंगे। तो यहाँ पर आप एक परवल लीजिए और बीचों बीच कट करके एक परवल में पाँच से छः स्लाइसेस कट करेंगे और इसी तरीके से हम यहाँ पर सभी परवल को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी परवल को कट कर लिया है। साथ ही मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसेस में कट करेंगे और चार से पाँच हरी मिर्च है, इन्हें भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। यहाँ पर सारी तैयारियाँ सब्ज़ी बनाने के लिए हो चुकी है। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और इसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छे से जब गर्म हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे आधा टेबल स्पून जीरा और थोड़ा सा हींग ज़रूर से डालिएगा। सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। या ठंड में हमें खास करके हींग खाना ही चाहिए क्योंकि हींग जो है गर्म होती है। तो साथ ही मैं डाल देती हूँ हरी मिर्च और उसके बाद हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और डाल देंगे प्याज। प्याज को यहाँ पर आप ज़्यादा डार्क नहीं कीजिएगा, सिर्फ कच्चापन दूर करके हम यहाँ पर कटी हुई परवल को डाल देते हैं। यहाँ पर हम परवल को अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट खुले में भुनेंगे। उसके बाद हम यहीं पर डाल देंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम क्या करेंगे कि अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर आप मसाले वाले अगर भुजिया सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाल दीजिएगा तो ये हल्का मसाला वाला सब्ज़ी आपका बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होंगे। अगर भुजिया बना रहे हैं तो इस तरीके से बनाएं। और यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स करके हम खुले में परवल को भुनने देते हैं, यानी कि पकने देते हैं। तब तक मैं इधर आटे की भी तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है छान के आटा और आटे में हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा नमक डाल देंगे, यानी कि आधा टेबल स्पून नमक डाल देंगे और मिक्स करके हम क्या करेंगे कि थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके और सॉफ्ट डो लगा लेते हैं। यहाँ पर हम पराठों के लिए डो लगा रहे हैं, इसीलिए मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है ताकि पराठे जो है कि खाने में थोड़ी सी टेस्टी लगती है। और यहाँ पर मैं सॉफ्ट डो लगा लेती हूँ और इसमें मैंने ऑयल ऑयल नहीं कुछ डाला है, सिर्फ सिंपली थोड़ा सा नमक ही डाला है। और यहाँ पर मैं सॉफ्ट सी डो लगा ली हूँ और इधर हमारी सब्ज़ी भी यानी कि भुजिया भी बन कर के तैयार हो गई है। तो आप इस तरीके से एक बार भुजिया ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और मैं आज बना रही हूँ पराठे और वो भी इसे बोलते हैं प्लास्टिक के पराठे। पता ना आप लोग इसे क्या बोलते हैं या बनाते हैं कि नहीं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर घी को मैंने दो से तीन चम्मच घी लिया है और अच्छे से मेल्ट कर लिया है। यहाँ पर आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से भी इन पराठों को बना सकते हैं। छोटे छोटे यहाँ पर मैं पहले क्या करूँगी कि लोई कर लूँगी तो पहले मैं एक लोई आपको बनाकर बता रही हूँ। तो इस तरीके से आप लोई को पहले फैला लें और उसमें थोड़ा सा घी डालकर आप अप्लाई कर दें। फिर आप इसको क्या करें कि फोल्ड कर दें। उसके बाद हम क्या करेंगे कि चुन्नी बना लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर लोई बना करके वापस लोई बना लेते हैं। और इसी तरीके से हम चार से पाँच लोई पहले बना करके तैयार कर लेते हैं। ये जो पराठे बनते हैं ना, बहुत ही सॉफ्ट सी बनते हैं और काफ़ी समय तक सॉफ्ट ही रहेंगे। आप इस पराठे को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैंने सभी लोई को पहले, सभी नहीं, सॉरी, चार से पाँच लोई को बनाकर पहले तैयार कर लेती हूँ। अगर आप पहले इस तरीके से लोई बनाकर तैयार कर लेते हैं तो पराठे बनाना जो है कि बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाती है और बाकी के जो आटे हैं वो बीच बीच में हम लोई बनाते रहेंगे जैसे हमें टाइम मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम कि पराठों को बेल लेंगे। तो यहाँ पर मैं पतले पतले पराठों को बेल लेती हूँ और सेक लेती हूँ। तो तावे को थोड़ा हल्का सा मैंने गर्म किया है और पराठे डाल करके हम क्या करेंगे कि पलट देंगे। कुछ ही सेकंड बाद एक तरफ से पलट देंगे और घी लगा देंगे। फिर से मैंने दूसरे तरफ भी पलट करके यहाँ पर घी लगा देती हूँ। दोनों तरफ अच्छे से घी लगा दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर पराठों को अच्छे से सेक लीजिए। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आप इन पराठों को बनाएं ताकि एकदम सॉफ्ट सी आपको कहीं से कच्चापन नहीं मिलेंगे और एकदम सॉफ्ट सी पराठे बनकर तैयार होंगे, एकदम मुलायम सी। और इसी तरीके से हम क्या करेंगे कि दूसरों पराठों को भी यहाँ पर सीख कर तैयार कर लेती हूँ। और इसी तरीके से हम सभी दूसरों नहीं सभी पराठों को तैयार कर, बना करके तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी कितनी अच्छी और सॉफ्ट पराठे जो है कि बन करके तैयार हुई है। आप इन रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सुबह के भाग दौड़ के लिए बड़ा बेस्ट रेसिपी है, आपको खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends and bye bye.